तो बच्चों अब करेंगे हम फिफ्टीन क्वेश्चन, और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बच्चों। पहला इसके दो पार्ट्स हैं, तो मैं पहला वाला पार्ट करता हूँ, ठीक है। तो देखिए इसको फर्स्ट पार्ट पे करने वाला हूँ। तो क्या कह रहा है कि Harish made a rectangular garden, ठीक है, Harish made a rectangular, rectangular garden, uh, with the length 5 metre more than its breadth, and the next year he increased the length by 3 meter and decreased the width by 2 meters. If the area of the second garden is itna, uh, square meters, uh, the second garden is larger और स्मॉलर। तो देखो दो गार्डन बने हुए, तो मैं एक में पहला गार्डन लिख देता हूँ, फर्स्ट गार्डन, और यहाँ पे सेकंड गार्डन लिख देता हूँ। तो ऐसे करा करो क्वेश्चन ना, ताकि मज़ा भी आए करने में। दो गार्डन है, तो पहले गार्डन में क्या बोला उसने कि Harish made a rectangle garden with length 5 metre more than its breadth. तो जो ब्रेथ है, अ, वो, अ, जो लेंथ है वो 5 मीटर ज़्यादा है वृत्त से। तो देखो वृत्त को मैं अगर मैं एक्स ले लूँ तो लेंथ क्या हो जाएगा मेरे पे, अ, 5 प्लस एक्स। तो जो लेंथ है वो मेरे पे आ गया 5 प्लस एक्स, और जो वृत्त है वो मेरे पे आ गया एक्स, ठीक है। या ब्रेथ कितना आ गया मेरे पे, एक्स आ गया। तो लेंथ 5 प्लस एक्स है, ब्रेथ मेरे पे एक्स आ गया, ठीक है जी। अब क्या बोल रहा है नेक्स्ट ईयर, अब नेक्स्ट ईयर सेकंड वाले गार्डन में आते हैं, ही increase the length by 3 metres. अब लेंथ को मैंने क्या लिया था, ध्यान से देखिए, लेंथ को मैंने, अ, वृत्त को, वृत्त को लिया था मैंने एक्स, ठीक है, वृत्त को या फिर मैंने ब्रेथ को एक्स लिया था। तो अब क्या कह रहा है बच्चों, ही increase the length by 3 metres. अब उसने क्या किया नेक्स्ट ईयर, इसी में नेक्स्ट ईयर क्या किया उसने, 3 मीटर ज़्यादा लेंथ में इंक्रीज कर दिया, ही increase the length by 3 metre. तो लेंथ अभी मेरे पे एक्स प्लस फाइव थी, तो मैं इस पर 3 और जोड़ देता हूँ, तो 5 प्लस एक्स प्लस 3, ठीक है। और कह रहा है, और वृत्त में उसने 2 मीटर डिक्रीज कर दिया, तो जो वृत्त था उसमें वृत्त था उसमें 2 मीटर इसने डिक्रीज कर दिया, तो एक्स माइनस टू कर देता हूँ, ठीक है जी। And if the area of the second garden is 119, इन दोनों का एरिया 119 मीटर स्क्वायर मीटर है, तो सेकंड गार्डन बताओ स्मॉलर है कि बिगर है। तो सबसे पहले तो मैं एरिया ही निकाल लेता हूँ। तो एरिया क्या होता है बच्चों, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो लेंथ कितनी है बच्चों मेरे पे, ये हो जाएगा 5 6 7 8, 8 प्लस एक्स, ब्रेथ है एक्स माइनस टू, और एरिया कितना है 119। तो देखो इसको मैं सॉल्व करता हूँ अभी, तो ये हो जाएगा, हम्म, eight x minus sixteen plus x square minus two x, ठीक है जी। ओके जी, देखिए क्या करा जाए इस पे, हम्म, ठीक है। तो ये हो जाएगा बच्चों 119 हो जाएगा x square plus six x minus sixteen. तो बच्चों एक काम करता हूँ, इस 16 इस पूरे को मैं इधर ले आता हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस सिक्सटीन और plus six x, sorry plus six x minus sixteen minus one one nine. अब बच्चों इसको सॉल्व करता हूँ, 119 और 16 को मैं ऐड करता हूँ, तो ये कितना हो जाने वाला है बच्चों, ये हो जाने वाला है one thirty five minus one thirty five तो हो जाएगा x square plus six x minus one thirty five, ठीक है, इक्वल्स टू यहाँ से हटाते हूँ, यहाँ पे ज़ीरो लिख देता हूँ। तो ये देखो मेरे पे क्वाड्रेटिक आ गई, इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ अब, है ना। तो इसको सॉल्व किया जाए क्या, चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करते हैं, तो मैं लिखता हूँ वन थर्टी फाइव माइनस नहीं, मैं पॉजिटिव की करता हूँ, तो मुझे फैक्टर्स चाहिए तो पहले तो। तो देखो फाइव वन जा फाइव टू जा टेन और फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थ्री नाइन जा थ्री थ्री जा थ्री वन जा, है ना। तो मुझे सिक्स चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ, फाइव थ्री जा नाइन और फिफ्टीन, फिफ्टीन और अगर मैं नाइन करूँ nine, ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, तो बच्चों फिफ्टीन और नाइन मेरे पे आ रहे हैं दो फैक्टर्स। तो देखिए मैं क्या कर, कर सकते हैं, फिफ्टीन और नाइन आ रहा है, तो इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ। तो देखो यहाँ पे हम्म, फिफ्टीन माइनस नाइन करता हूँ, है ना। तो देखो मैं करता हूँ, तो ये हो जाएगा बच्चों x square minus nine x plus fifteen x minus one thirty five equals to zero. अब यहाँ पे मैं फैक्टर्स ले लेता हूँ, एक्स कॉमन ले लेता हूँ, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस नाइन, फिफ्टीन लूँगा तो ये हो जाएगा एक्स माइनस नाइन। तो देखो एक्स की वैल्यू एक बार आ गई नाइन और एक बार एक्स की वैल्यू आ गई माइनस फिफ्टीन, माइनस पॉसिबल है नहीं एरिया में, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी बच्चों मेरे पे नाइन, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लेंथ मैं निकाल लेता हूँ इस सेकंड वाले का, तो इस सेकंड वाले का लेंथ कितना होने वाला है, आ, ये हो जाएगा पाँच छः सात आठ, एट प्लस एक्स है ना, तो eight plus x, eight plus x और यहाँ पे तो ये हो जाएगा आठ नौ सेवनटीन। तो मेरे पे जो एरिया जो लेंथ है यहाँ पर ये सेवनटीन आ गया। और यहाँ पे अब देखो मेरे को इसका एरिया तो पता ही है, इसको निकालने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि वन वन नाइन ही है। मैं फर्स्ट वाले का एरिया निकालने की कोशिश करता हूँ, है ना। तो देखो फर्स्ट वाले का एरिया निकालता हूँ, तो ये हो जाएगा एक्स की वैल्यू है नाइन, नाइन प्लस फाइव कितना होता है बच्चों, nine plus five nine, ten eleven twelve thirteen fourteen. तो लेंथ मेरे पे आ जाएगी बच्चों फोर्टीन और ब्रेथ मेरे पे कितना आ जाने वाला है, ब्रेथ आने वाली है मेरे पे नाइन। तो ऑब्वियस सी बात है बच्चों, देखो इसको मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो इसका एरिया कितना आने वाला है, इसका एरिया आएगा नाइन वन जा नाइन, टेन इलेवन ट्वेल्व, तो ये आ जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स। अब बच्चों तो इसका एरिया है वो one twenty six metre square आ रहा है और इसका एरिया तो मुझे पहले से गिवन था वन वन नाइन मीटर square. तो इन दोनों में से बताओ कौन सा स्मॉलर है, यही पूछा ना उसने, बताओ कौन सा स्मॉलर और कौन सा लार्जर। तो स्मॉलर तो भैया सेकंड वाला है और लार्जर बच्चों फर्स्ट वाला है। तो देखो कितना ईजी हो गया है। नेक्स्ट करते हैं।